हेलो गाईज, वेलकम टू अचीव आईएस, मैं नीम इस आयूश मिठी, इस फीडियो में हम बात करेंगे नेशनल स्टार्टप एडवाजरी काउंसल के साथ साथ और भी स्टार्टप से लेटेड जो करंट अफेर्स हाल या न्यूज में आए हैं उनके बारा में हैं अच्छे से डिसक्रस करेंगे सबसे बात करता है नेशनल स्टार्टप एडवाजरी काउंसल सरकार ने नेशनल स्टार्टप एडवाजरी काउंसल के स्थापना की है ये केंद्रसाकार को एडवाइस देगा एक strong ecosystem बनाने के लिए ताकि innovation और startups को promote और nurture उनको किया जा सके भारत देश में इंडिया ranks 136 on the parameters starting a business in the world bank's is of doing business stable against an overall rank of 63 आपको बता है हमारी world bank की is of doing business high overall rank हमारी 63 आई लेकिन इसके न world bank की is of doing business index में कुछ parameters होते है उन parameters की भी अलग से index निकलती है तो हमारी starting a business के मामले में तो 136 rank आई है तो एक तरफ से is of doing business हमारे लिए सही नहीं है जो rank आई हमारी 63 लगेगा कि अच्छी है लेकिन अंदर जब हम जहाग के देखेंगे तो starting के पहरा business जो की एक initial चीज होती है business शुरू करने से पहले वो चीज उस मामले में हम बूरे है इसलिए National Startup Advisory Council इस्थापित की गई इसकी composition UPC Plimps के objective से काफी important है पर इबर पढ़ लेते हैं chairman होंगे minister for commerce and industry convener होंगे council के joint secretary department for promotion of industry internal trade ex official members होंगे जो की ministries इसमें जुड़े वी होंगे department जुड़े वी होंगे उनकी nominees वहां से जो official से चुने जाएंगे जो की joint secretary की rank की नीचे नहींगे joint secretary की rank की rank की उपर होंगे और कुछ non official members होंगे जिनको केंडर सर्गा nominate करेगी कई सारी categories से start up से और companyों से ताकि जो वो investors हैं उनके interest को represent कर सके non official members का time period दो साल के लिए होगा या आपको याद रखना है कि जो term होगा non official members के लिए वो दो साल का होगा अच्छा मैं बात तो किया कर दिया national startup advisory council की मैं कहता हूँ start up होता क्या है लब start up की बात करें तो start up हम in the sense यूज ले लेते हैं जब कोई business शूरू हुआ है तो लेकिन तरहसल start up की definition होती है definition यह है कि पहले यह definition थी कि कोई भी company अगर उसको साथ साल हो चुके है उसका incorporation हो रेजिस्ट्रेशन हुए वो start up है लेकिन उसको change करके हाली में 10 साल कर दिया तो अब 10 साल अगर कोई company हो चुके उसको incorporation उसका registration हुए तो start up है कोई भी company उसका turn over अगर 100 करोड की उपर पहुँच गया है अब 100 करोड तक है तो उसको जो है मान लिया जाएगा start up 100 करोड तक है उसके उपर नहीं 100 करोड तक है तो उसको start up माना जाएगा उसको उपर जाते ही वो start up की category में नहीं रहेगा उसको चूटर मिलती है start up के अंदर वो नहीं मिलेगी यह limit पहले 25 करोड थी कि पहले जो 25 करोड तक का turnover है वो लेकिन अब 100 करोड तक के turnover वालियों को startup company माना जाएगा और उनको छूट मिली जाएगी लेकिन यहाँ पे startup से लेटेड भी कुछ दिक्कते होती हैं कि आप startup जो है वो building or land में invest नहीं कर सकता हाँ stock in trade के वास्थे खरीच सकता है और loan भी offer नहीं कर सकता और capital contribution भी नहीं कर सकता share में invest नहीं कर सकता कार में invest नहीं कर ठीक है जो की 10 लाख से जज़ादा की होती हो जो mode of transport है जो कार है, vehicle है वो 10 लाख से ज़ादा हो तो वो उसमें invest नहीं कर सकता उसमें capital contribution नहीं कर सकता तो कई सारी चीज़ हैं जो कि start-up को यहाँ पर exemption में लेवे होते हैं लेकिन start-up की definition आपको याद रखने हैं 10 साल हो गए registration हुए और 100 करोड का turnover के नीचे हो तब इसको start-up माना जाएगा अब to a turnover 100 करोड फंक्शन क्या कहा है इसके देखो national start-up advisory council के function होंगे the council will suggest measures to foster culture of innovation among us citizens and students in particular promote innovation in all sectors of the economy across the country councils major suggest करेगा ताकि culture of innovation बढ़े citizens and students के बीच में particularly promote करेगा innovation को economy के सारे sectors में it will also suggest measures to facilitate public organizations to assimilate innovation innovation को बड़ावा देने कोशिश करेगा public organizations में with a view to improving public service delivery public service delivery को improve करने के लिए creation को promote करने के लिए protection के लिए commercialization के लिए intellectual property rights को भाई आपके जो intellectual property rights होते हैं कोई company है उसका अपना एक business model है उसका अपना एक लोगो है उसका अपना एक तरीका है काम करने का तो इसको intellectual property rights मतलब उसका trademark हो जाएगा ठीक है उसका कोई musician है को इनुवेटिव गाने बना रहा है या फिर कोई ऐसी ची निकल के आ रही तो उसका copyright हो जाएगा तो intellectual जो property rights होते हैं आपने इन चीज़ों के बारे में पढ़ा होगा उनको भी protection करने के बाद इसमें की गई है further it will suggest measure to make it easier to start operate grow exit कोई भी business आप ढंग से start कर सको उसको operate कर सको उसको आगे बढ़ा सको जरुत पढ़ने पर उसको बंद कर सको इन चीज़ों में बहुत दिक्कतें आती हैं काफी सार regulatory issues जहलने पड़ते हैं company वालों को तो इनको reduce करके EG बनाके हम E-job assess to capital भी promote कर सकते है regulatory compliance भी reduce कर सकते हैं कोश्ट भी reduce कर सकते हैं क्योंकि इन चीज़ों के लिए start करने के लिए बहुत ज़ता time लग जाता है बहुत ज़ता documents बनाने पड़ जाते हैं जगह जगह दप्तरों के चेकर लगाने पड़ते हैं तो इससे company की कोश्ट भी जाती है प्लस समय भी बरबाद होता है और एक नेगेटिव जो है atmosphere भी बनता है National Startup Award यह current affair हाली में आयता कि Department for Promotion of Industry and Internal Trade ने first ever पहली बार National Startup Award स्थाफित कि है ने स्टार्ट अवोर्ड उन स्टार्ट अप्स को पहचानेगा Outstanding Startup और Ecosystem Enablers को जो की एक innovative solutions ला रहे हैं और काफी potential है उन्गा का और सौशल इंपक्ट भी काफी जाद है दा वोड़ फोर स्टार्ट अप्स विल बी गिवन थिव एरिया स्ट्प इस अरियाज में स्टार्ट अप दिये जैंगे इंगे लासिफाइड इंटू 12 बोड सेक्टर्स में ध्लासिफाइड है जैसे कि अग्रिकलचर इस अरिया में जीतने वाले को पांच लाग रुपे यहां पर स्टार्ट अप मिलेगा और कुछ कैटेग्री भी एक विनिंग इंक्यूबेटर जो की एक सबसे कह सकते हो आप सबसे ज्यादा जो इंपक्ट वाला स्टार्ट अप है उसको एक इंक्यूबेटर वन वाकि विनिंग इंक्यूबेटर के लिए 15 लाग और विनिंग एक्सेलेटर आवोर्ड केटेग्री वाले को 15 लाग यह वोर्ड के लिए अप्लिकेशन 31 दिसंबर 2019 के लिए उपन थी अब जो है अब स्टार्ट अवोर्ड मिलने शुरू हो जाएंगे स्टार्ट अप सैल देखो हाली में इंपर टेक्स लगता है तो जो इंवेस्टमेंट वो लेती है उनमें भी टेक्स लगता है तो इंगल टेक्स उनको बोलते है तो जो इन angel tax है और other tax related issues जो face करने पड़ते हैं startup को उनकी solution के लिए special cell बनाई गई है पाँच member की special cell है जो की Central Board of Texas के दोरा बनाई गई है the startup cell जो होगी startup cell इसका नाम दिया गया है इसको CBTD के member के दोरा ही added की जाएगी इस cell will work towards redress all of grievances and mitigate tax related issues जो grievances जो problems है tax related उसको solve करने की कोशिश की जाएगी इसमे startup entities की बात कर रहा हूँ startup entities related और income tax एक 1961 से लेटेड जो भी दिक्कते आ रही हैं वो इनका समाधान करने कोशिश की जाएगी Ministry of Electronics and Information ने हाली में नए initiatives जारी किये है मतलब पहला जो है initiatives उन्होंने initiatives जो ली है इतने सारे उनका पहला startup summit हुआ तर न्यू देली में उस summit के अंदर इन्होंने initiatives ली है इन्हें मैं बात कर देता हूँ देखो एक तो इन्होंने जो है Ministry of Electronics and Information ने startup hub खोला है अपना MSH और second phase जो है incubators, aleators, mentors भाई एक जगे पैसा देने वाले startup में एक जगे mentors एक जगे खुद startup जो काम कर रहे हैं एक जगे एंजल fund capitalist एक जगे venture capitalist यहां पे आते हैं और एक दूसरे के साथ connect करते हैं बात करते हैं मीटी startup hub में ठीक है MSH में Indian software product registry जो होगी जो भी हाली में launch की गई समिट में वह सिंगल window portal होगी जितनी भी companies और प्रोड़क्स हैं डवलप किए जा रहे हैं उनको इंडिया में एक तरीके से analytics उनको डेगी data देगी कि किस तरीके से जो है यहां पर काम हो सकता है और जो गवर्मेंटी market प्लेस एकल मैंने वीडियो बनाई गवर्मेंटी market प्लेस पर जिस पर जो government departments हैं जो organizations हैं जो companies हैं वो खरीद दरीद कर सकती है जो भी उनको चाहिए ओफिस में तो इनमें भी अगर कोई startup सेल करना चाहता हो अपने products तो वो कर साथा तो इंडियन सॉफ्टर प्रड़क्ट रिजिस्टरी एक तरीक से प्रड़क्ट रिजिस्टरी होगी कि अपने प्रड़क्ट जो हैं कंपनिया इस रिजिस्टरी पर ल development for entrepreneurs 2.0 यह एम है इसका कि 200 technology startups को एक जगे लाना है strengthen करना है और जो technologies और इनको इमर्ज करना है जो technologies आ रही है उसकी फाइदा उठाना है और इस तरीके से इक्यावन incubation centers empower करने की बात की गई अचा कुछ key terms है कि unicorn decacorn और hectocon यह उनिकोन आपने देखा हुआ कि union unicorn startups है यह startup तो unicorn बन गया है यह terms आपने news में सुनी होंगी तो unicorn का मतलब होता है कि venture capital एक startup जिसकी valuation एक billion dollar पहुच गई है decacorn होता है जिसकी capital 10 billion जिसकी valuation 10 billion तक पहुच गई है और hectocon में होता है वह company वह startup जिसकी valuation 100 billion अब startup तो नहीं रहेगा माफ कीज़ेगा यह company startup तो नहीं रहेंगी company बन जाएंगी क्योंकि हमारे देश में तो मैंने कहा कि 100 crore तक का जो turnover अगर होगा तो startup है उसके उपर नहीं है तो एक billion valuation पहुचते पहुचते तो वह ऐसे भी startup की category में नहीं रहेगी लेकिन उसको unicorn company कहा जाएगा और 10 billion डॉलर वाली को decacon और 100 billion डॉलर वाली को hectocon ठीक है तो गाइस यहतने हमारी वीडियो thanks for watching जय हिंद God bless you